हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है 4exam power में। आज हम लोग देखने वाले हैं 12th बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए हिस्ट्री का यानी इतिहास का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इतिहास के चैप्टर 1 से, जिसका नाम है ईंटें मनके तथा अस्थियां, ठीक है। हम लोग जो है ना चैप्टर वाइज जितने भी ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, जितने सारे सब्जेक्टिव, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, उस सारे के सारे हम लोग देखेंगे, है ना। तो इसी तरीके से हम लोग सारे, अ, चैप्टर वाइज, अ, सारे क्वेश्चंस को देखेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है सो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ताकि जो है सो हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे, है ना। तो चलिए हम लोग जो, अ, टॉप 35 VVI objective question है वो हम लोग देखते हैं। और नया बैच जो है 2025 का वो शुरू हो गया है, तो आपके जितने सारे दोस्त हैं उन, उनको जो है सो, अ, इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि क्लास शुरू हो गया है, ठीक है, ताकि जो है सो इस क्लास का फ़ायदा उन लोगों को भी हो सके। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो क्लास 12th हिस्ट्री यानी इतिहास का 35 रामबाण प्रश्न हम लोग अभी देखने वाले हैं। इन सभी प्रश्न को हर हालत में आपको रट लेना है, नहीं तो आप बाद में पक्का पछताएंगे, ठीक है। यहाँ से आपके फाइनल एग्जाम में कम से कम 4 से 5 प्रश्न पक्का पूछा जाएगा, ठीक है। इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा आपके फाइनल एग्जाम में, 100% मैं गारंटी देता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे नंबर दिख रहा है तो आप इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, ठीक है। जिनका तैयारी जीरो है, जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। इसी तरह से सभी विषय का वीडियो आपको मिलेगा, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग पहला प्रश्न को देखते हैं जो आपके लिए काफ़ी रामबाण, अ, प्रश्न है, ठीक है। चलिए रामबाण प्रश्न को हम लोग शुरू करते हैं और आपके स्क्रीन पे होगा पहला प्रश्न, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की? ये प्रश्न आपके एग्जाम में 100% छपने वाले हैं डियर, तो इस प्रश्न को अच्छे से रट लीजिएगा, ठीक है। ये प्रश्न हूबहू देखने को मिलेगा आपके 2025 के फाइनल एग्जाम में, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में, अ, राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था, तो इसको अच्छे से रट लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न। आपके स्क्रीन पे आ जाता है दूसरा प्रश्न। प्रश्न है, अ, डियर, सिंधु घाटी, अ, सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के जो अवशेष प्राप्त हुआ था वो हुआ था, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी वाला जो है सो राइट आंसर हो जाएगा, मोहनजोदड़ो, ठीक है। कहाँ से हुआ था? तो मोहनजोदड़ो से हुआ था। और ये जो प्रश्न है ये प्रश्न, अ, 100% जो है सो 2025 के एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। तो इस प्रश्न को एकदम बढ़िया से रट लीजिएगा, ठीक है। ये प्रश्न 2009 में, 13, 15, 2016, 17, 19, 21, 22 और 2025 के एग्जाम में आने वाले हैं। तो ये प्रश्न आप सभी के लिए रामबाण प्रश्न है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो मोहनजोदड़ो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और देखिएगा आपके स्क्रीन पर आता है अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। प्रश्न क्या है डियर, तो प्रश्न है लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु, व्यास, भोगवा, रावी। अगर आप लोग आंसर जानते होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो थ्री का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हो जाएंगे, ठीक है, भोगवा नदी, ठीक है। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है, तो भोगवा नदी के किनारे स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, आपके स्क्रीन पे है क्वेश्चन नंबर चार। प्रश्न है सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? आपको बताना है कि सिंधु घाटी के निवासियों जो थे ना उन लोगों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। यहाँ पे चार ऑप्शन है, सोना, चांदी, लोहा, तांबा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो चार का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी वाला, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा चार का, तो correct answer option number C वाले हो जाएंगे, लोहा का, ठीक है। सिंधु घाटी निवासियों को लोहा का ज्ञान नहीं था, तो ऑप्शन नंबर सी को बिल्कुल करेक्ट करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा चार, है ना, प्रश्न आपके स्क्रीन पे है चार नंबर। प्रश्न है डियर, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता जो है ये किस युग का सभ्यता है, तो इसका आंसर हो जाएगा पांच का, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हो जाएंगे, कांस्य युग, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, तो सी वाले को राइट करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया है, हड़प्पा संस्कृति आधारित थी, है ना। हड़प्पा संस्कृति जो आधारित थी वो किस पर थी? व्यापार पर, कृषि पर, पशुपालन पर या शिकार पर। इसका आंसर क्या होगा सिक्स का, तो करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे, व्यापार पर। क्या पर? तो व्यापार पर जो है सो आधारित थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, आ, सेवन नंबर प्रश्न, ठीक है, आपके स्क्रीन पे आ गया है क्वेश्चन नंबर सेवन। प्रश्न है हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे, किनका उपासना करते थे? विष्णु की, वरुण की, मातृदेवी की, इंद्र की। तो सेवन का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हो जाएंगे, मातृदेवी, ठीक है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले को करेक्ट करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा एट, ठीक है, प्रश्न आगे है हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या था? आपको बताना है कि, कि हड़प्पा सभ्यता का जो स्वरूप था वो क्या था। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे, तो एट का राइट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे, शहरी सभ्यता। क्या थी दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी वाले को करेक्ट करेंगे, शहरी सभ्यता, ठीक है। और आप लोग जितने भी है ना सारे जो है सो बढ़िया से एक एक क्वेश्चन को रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से जो है ना सो काफी सारे प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर है वो है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे मोहनजोदड़ो, है ना। ऑप्शन नंबर बी वाले को बिल्कुल करेक्ट करेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन का, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा दस, आपके स्क्रीन पे आ गया है दस नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज की थी, तो किन्होंने किया था? यहाँ पे चार ऑप्शन देख सकते हो, है ना। इसका आंसर हो जाएंगे दस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी वाले दयाराम साहनी। क्या कौन हो जाएंगे, तो दयाराम साहनी बिल्कुल करेक्ट आंसर है दस का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पर आता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है? ग्यारह का right answer option number D वाले हो जाएंगे, रावी नदी के किनारे हड़प्पा स्थित है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा बारह, स्क्रीन पे आ गया प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी, तो क्या थी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता? तो इसका आंसर हो जाएंगे नगर योजना व वास्तुकला, ठीक है। इसका क्या करेक्ट आंसर है? तो नगर योजना व वास्तुकला बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए वाले को लॉक करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा तेरह, प्रश्न आगे है, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का जो प्रशासन था वो कैसा था? यहाँ पे चार ऑप्शन देख सकते हो, इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर नगर पालिका हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी वाले को करेक्ट करेंगे, नगर पालिका था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखिएगा चौदह, प्रश्न आ गया है, हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता जो पतन हुआ था उसका क्या कारण था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर चौदह का हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर कौन सा, तो राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी वाले उपयुक्त सभी, है ना। यानी कि ये सभी कारणों के वजह से, विदेशी आक्रमण के वजह से, प्राकृतिक कारण के वजह से या मानवीय कारण के वजह से जो है सो क्या हुआ था, तो हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया था, ठीक है। तो ये सभी कारणों की वजह से हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे उपयुक्त सभी, ठीक है। इसका राइट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाला हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा पंद्रह, आपके स्क्रीन पर आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था, है ना। सिंधु सभ्यता का जो क्षेत्रफल था वो किस आकार का था? आयताकार, वर्गाकार, वृत्ताकार, त्रिभुजाकार। पंद्रह का आंसर हो जाएंगे बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाले त्रिभुजाकार। क्या था? तो त्रिभुजाकार था, है ना। आप लोग जो है सो ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन जो है सो काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा सोलह, आपके स्क्रीन पर आता है, सिंधु सभ्यता के स्थलों में सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होंगे सोलह का, तो राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए वाले हड़प्पा। क्या हो जाएंगे? तो हड़प्पा बिल्कुल जो है सो करेक्ट आंसर हो जाएंगे दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा सत्रह, प्रश्न आ गया सत्रह नंबर, सिंधु सभ्यता में गोदीबाड़ा का प्रमाण कहाँ से मिला? ठीक है, सिंधु सभ्यता में गोदीबाड़ा का प्रमाण कहाँ से मिला? तो इसका आंसर हो जाएंगे सत्रह का ऑप्शन नंबर ए वाले लोथल से। क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर ए वाले को बिल्कुल करेक्ट करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा एटीन, किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं दोस्तों? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, अठारह का राइट आंसर हो जाएंगे बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाले मोहनजोदड़ो। क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर डी वाले को लॉक करेंगे, मोहनजोदड़ो। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा नेक्स्ट, ठीक है, आपके स्क्रीन पर आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यानी कि उन्नीस नंबर प्रश्न है, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, तो किन्होंने किया था मोहनजोदड़ो का उत्खनन? इसका correct answer option number C वाले हो जाएंगे आर डी बनर्जी। क्या हो जाएंगे? तो आर डी बनर्जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वाला। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा दोस्तों, प्रश्न आ गया आपके स्क्रीन पर, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? ठीक है, मोहनजोदड़ो जो है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे सिंधु नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर ए वाले को बिल्कुल करेक्ट करेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 21, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, हिंदी और सिंधी, उर्दू, फांसी। क्या हो जाएंगे इसका आंसर? 21 करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे सिंधी। ठीक है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी वाले को करेक्ट करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 22, लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात में है, पश्चिम बंगाल में है, राजस्थान में है, पंजाब में है। तो 22 का correct answer option number A वाले हो जाएंगे गुजरात में। लोथल कहाँ स्थित है? तो गुजरात में स्थित है दोस्तों, आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 23, बनावली किस राज्य में स्थित है? बनावली जो है ना ये किस राज्य में है? हरियाणा में, पंजाब में, गुजरात में, महाराष्ट्र में। तेईस का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे हरियाणा। क्या हो जाएंगे इसका करेक्ट आंसर? तो हरियाणा में जो है सो क्या है? तो बनावली है। ठीक है, आपको जो है सो याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 24। ठीक है, प्रश्न आगे है आपके स्क्रीन पे 24 नंबर, कालीबंगा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? हरियाणा में, पंजाब में, राजस्थान में, गुजरात में। 24 का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हो जाएंगे राजस्थान में। इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 25 नंबर प्रश्न है, गंदे पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में देखने को मिलती है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर 25 का हो जाएंगे बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए वाले सिंधु घाटी सभ्यता में। ठीक है, गंदे पानी की निकासी जो आ, होते हैं उसका जो समुचित व्यवस्था है वो सर्वप्रथम किस सभ्यता में देखने को मिलती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता में मिलती है, आपको याद रखना है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा 26 है। ठीक है, प्रश्न आ गया है दोस्तों, प्रश्न क्या है? तो कालीबंगा किस नदी के किनारे अवस्थित था? ठीक है, कालीबंगा जो है वो किस नदी के किनारे अवस्थित था दोस्तों? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे सरस्वती नदी। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या करोगे? तो ऑप्शन नंबर डी वाले को राइट करोगे। ठीक है, और आप लोग अगर जो है सो आंसर जानते होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आंसर। ठीक है, चलिए देखिएगा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 27 आगे है। प्रश्न है सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? ठीक है, सत्ताईस का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? तो लोथल बिल्कुल सही उत्तर है। लोथल क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर डी वाले को बिल्कुल सही करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा ट्वेंटी नाइन। ठीक है, प्रश्न आ गया दोस्तों, प्रश्न है सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? इसका चार ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, ट्वेंटी एट का राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए वाले मोहनजोदड़ो। क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर ए वाले को राइट करेंगे मोहनजोदड़ो। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा ट्वेंटी नाइन आगे हैं। प्रश्न है सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं था? यहाँ पे चार ऑप्शन देख सकते हो। तो उनतीस का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे चीन। क्या हो जाएंगे? तो चीन बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा थर्टी, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? तो सिंधु वासियों के जो प्रमुख देवता थे वो थे पशुपति महादेव। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी वाले को करेक्ट करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा इकतीस आपके स्क्रीन पर आ गया है। इकतीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान जो है सो मृतकों का टीला के रूप में माना जाता है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, हड़प्पा, चहुंदड़ो, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होंगे? तो इकतीस का राइट आंसर बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हो जाएंगे, मोहनजोदड़ो। क्या हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर सी वाले को राइट करेंगे, मोहनजोदड़ो। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा बत्तीस आपके स्क्रीन पे आ गया, थर्टी टू नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंध का बाग कहा जाता था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो बत्तीस का राइट आंसर हो जाएंगे डियर बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए वाले मोहनजोदड़ो को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले को बिल्कुल करेक्ट करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा तैंतीस आपके स्क्रीन पे आ गया है, तैंतीस नंबर प्रश्न, सिंधु सभ्यता में समाज का स्वरूप था कैसा था? मा, मातृसत्तात्मक था, पितृसत्तात्मक था, दोनों था, इनमें से जो है सो कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? यानी दोनों में से कोई नहीं, ठीक है। तो तैंतीस का correct answer option number A वाले हो जाएंगे, मातृसत्तात्मक, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए वाले को क्या करोगे? तो लॉक करोगे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा चौंतीस, प्रश्न आ गया आपके स्क्रीन पे, सिंधु घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, चौंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएंगे डियर कौन सा? तो ए वाले को लॉक करेंगे, चीन की सभ्यता, ठीक है, चीन की सभ्यता जो है सो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा पैंतीस, ठीक है, प्रश्न आ गया है दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता दिखता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे पैंतीस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी वाले हड़प्पा। क्या हो जाएंगे? तो हड़प्पा ऑप्शन नंबर सी वाले को करेक्ट करेंगे, ठीक है। हम लोग इस वीडियो में टोटल जो है सो थर्टी फाइव जो है सो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखे है ना, इससे बाहर आपके एग्जाम में नहीं प्रश्न आएंगे, तो सारे के सारे प्रश्न आ, काफी इंपॉर्टेंट थे, तो इस प्रश्न को अच्छे से रट लीजिएगा, ठीक है। आपको मैं बता दूं दोस्तों, आपको जो है सो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं, ठीक है। ये जो प्रश्न है ये प्रश्न आप सभी के लिए है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, ठीक है। प्रश्न मैं बता देता हूँ क्या है, आ, किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया है, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, लोथल, सुत कोटड़ा, ऑप्शन नंबर सी है रोपड़ और ऑप्शन नंबर डी है बनावली, ठीक है। जो जो बच्चे इसका आंसर जानते होंगे आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और आप लोगों को जो है सो आ, इसका आंसर नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और आप लोग अगर जानते होंगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मैं बता दूं, आप सभी को जो है ना सो इसी तरीके से आप लोगों को जो है सो सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मिलेगा, है ना। अगर आपको objective subjective most important question चाहिए तो चैनल को क्या करोगे, सब्सक्राइब कर लेंगे। क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, ताकि जो है सो हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले पहुंचे और आप सभी को वैसे वैसे क्वेश्चन बताया जाए जो आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिलते हैं, है ना। ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारा करवाएंगे, तो आप सभी को घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। बस हमारे साथ आप सभी को बने रहना है लास्ट तक, ठीक है, जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं हो जाता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच सभी स्टूडेंट्स को।